हेलो एवरीबन सो अभी हम लोग कवर करेंगे जो फ्रेंज बास्केटबॉल लिग का मैच होने वाला है दिजोन वसिस मोनेको के बीच में ठीक है गाईज तो आगर आप मेरे चैनल को आज फर्स टाइम विजिट कर रहे हो तो जो हमारे यूटुब चैनल है उसको आपको सब् इंजरी नियुद यह सारे डिटेर्स आपको मेरे यूटुब के जो मेरा वीडियो में अप्लोड करूंगा वो चैनल पर आपको मिल जाएंगे इसके सब्स्राइब करना बहुत ज्यादा ज़रूरी है और जैसे मैंने कहा कि जो बेल आइपन है उसको आपको प्रेस करना है ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटे दिखिशन मिलें ठीक है सेकेंड चीज गाईज अगर आप टेलीग्राम यूज करते हो तो टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है रूहित एटमें ड्रीम इलान करके ठीक है उससे आप हमारे चैनल को जूड जाओगे या फिर वीडि तो गई सबसे पहले हम लोग देखेंगे जो फर्स्टीम में डी जॉन का वो लोग का स्कॉर्ड तो स्टार्टिंग नाइन अप में थे लास्ट में एट चलसाइंग डी होलस्टोन जे जॉनसन एट जूलियन एट चानविज ठीक है और बेंच से कह रहे थे अलिंगवी अगर स्कॉर काड की बात करेंगे देख सकतो 83-59 से बहुत आसानी से विन किया था डी जॉन के टीम ने ठीक है पफामस की बात करेंगे एट जूलियन देख सकते हो 26.4 रिबाउंद 5 असिस 30 मिनिट्स एलिंग वे 11.8 रिबाउंद 1 असिस 19 मिनिट्स चासांग 9 पोईंद रि रिबाउंद 6 असि 25 मिनिट्स एंज्वीन 9.6 रिबाउंद 3 असिस 25 मिनिट्स डुकोटी बात में डुकोटी का पफोमस देख सकते है 7.3 रिबाउंद 2 असिस 22 मिनिट्स जॉन्सन देख सकते हो आप ठीक है 7.2 रिबाउंद 2 असिस 25 मिनिट्स बात में है गैलियोयू 3.3 रि असिर उन्ट्रू विद कियाटा अपने टीम के लिए ठीक है अभी हम लोग बात करेंगे जो सेकेंड टी में मोनगो का स्पोर देखेंगे लास्ट मैच का स्टाटिंग नाइन अप में थे बोस्ट इंगलेज लेसोट एंडवे ओबरेंड ठीक है बेंच से खेले थे चौपास दिमाइस बलाव आएफाई बी प्रेजियर और ग्रे मर्कास नाइट और रशित महल बेसिज ठीक है पफाउंस की बात करेंगे देख सकतो लास्ट मैच में टॉप स्कॉरर थे मर्कास नाइट 21.2 रिबाउंड 3 असिस 23 मिनिट्स पाय का देख सकतो 11.4 रिबाउंड 19 मिनिट रिबाउंड रिबाउंड 1 असिस 23 मिनेट्ट फ्रेजियर 10 po중 बामख 1 असिस 18 मिनिट्ग रेजियर 9.3 वाल रिबाउंड 1 असिस 18 अफिप महा पोस्ट 8.5 क्रेवाउंड 3ासिस 26 मिनिट्ट फिदीु यंगलिस 7.4 रिबाउंड 1 असिस 14 मिनिट्ट जेए ओर ये खरinding बामख सबसे पहले देखेंगे पॉइंगाट सेक्षन से आपके लिए फ्रेजियर मारकस नाइट एजूलियन लास्ट मैच के जो टॉप स्कोर थे अभी हम लोग ने स्कोर देखेंगे लिए क्योंकि वह मैच अकर आप ठीक से देखो कि तो वन साइड हुआ था मैच इसलिए जो बेंच से प्लेयर आते हैं वह ज्यादा टाइम खेलेते वह मैच में ठीक है तो एजूलियन आप ले सकते हो ज़रूर लास्ट मैच में टॉप स्कोरर था ठीक है बाद में आपको जी प्लेयर है उसके टीम के डूकोटे डीमाइस चौब पास यहां से खेलते होगे दिख जाएंगे ठीक है बात में सेक्षन से आपके पास मश्ट पीख होने वाला जॉन सब्सक्राइब आपको जरूर्ट राय करना है ग्रेंड लिग में स्मॉल लिग में आपको बहुत अच् खेलता है तो मैं टेलिग्राम चैनल पर रूहिद देट में ट्रीविलन पर आपको अपडेट प्रोवाइड करूंगा आरे बढ़िया प्लिया रहे है लेकिन ज्यादा टाइम कोट पे स्पेंड नहीं कर रहे है जो पंट आप ट्राइब करना चाते हो तो जरूर्ण राय कर ठाएं ठीक है तो डोनों में आप यसी को पिक कर सकतो ओत्याप होल्स्टोन को ड्रॉप करना चाते हो ठीक है और यहां से आपको अब्रेंक च्रॉप करना पड़ेगा तकी आप यहां से पाई किसी एक को ले सकते हो और यहां आप जैसे मैंने कहा वांस्धीन भी बहुत मस्ट आपके लिए एस पीपी का ऑप्शन है सेम बोस्ट लेस और भी एस पीपी के लिए ऑप्शन अच्छा है तो जैसे मैंने वहाँ कि बहुत सारे ऑप्शन्स आपके लिए अवेलेबल होने वाले यह मैच के लिए ठीक है अगर आप जो यह टीम का टॉप स्कोर क्लियर है यहां उसको अगर लेना चाहरे हो तो आप जरूर ले सकतो है अग्वीन और सेंटर फाय को ड्रॉप करना पड़ेगा यहां से होलिस्ट उन को ले सकतो है यहां से ओबर ये सकते हैं तो मैंने सारे अवेलेबल ओप्शन्स आपके लिए बता दिए गाइज ये मैच के लिए तो उसी सब शाब अपने टीम में चेंड़ेस जरूर कर लेना ठीक है स्मॉली ग्रेंड लिग में आपको जरू हैप मिलेगी हज्मिन के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है महाल बेसी नाइट जो कोई स्टार्ट करेगा सीधा एसपी रख लेने आप लोगों ठीक है तो यह चीज़े ज़रूर फॉलो करना गाइस एंड वांस अगेंड आम टेलिंग अगर फाइनल कुछ चेंड़ेस होते है लाइन अप में तो वह सारे अपडेट मेरे टेली नाम चैनल पर आपको मैं प्रोवाइड करूंगा रूही देट में ट्रीम लिएन पती है वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्षिन में आपको यहां लिंक मिल जाएगा वहाँ से आप मेरे टेली नाम चैनल को जूर सकते हो गाइड तो गाइस आल दबेश फार दीस मैच एंड थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो